Assalamu alaikum students. Uh, I am Imran Talib. I am lecturer in Department of Mathematics and Statistics of University of Pakistan. हम कंप्यूटेशनल सॉफ्टवेयर फॉर मैथमेटिक्स को स्टडी कर रहे हैं। आज उस सीरीज़ के हम लेक्चर नंबर सिक्स को डिस्कस करेंगे, जिसका टाइटल है use of the M files. M file क्या होती है, एम फाइल में हम किस तरह वर्क करते हैं, एम एम फाइल का बेनिफिट्स क्या है इसमें वर्क करने का, वो हम इस लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे। और हमारे जो इस लेक्चर्स की आउटलाइन होगी, वो जो attributes of the M files, script M files, file saving procedure, execution run of the script file, display of the commands with results in command window, adding comments, structuring script M file, function M file, loops, and at the end हम कुछ एक्सरसाइज जो है उनको स्टडी करेंगे। M files up to now हमने जितना भी वर्क किया वो हमने कमांड विंडो के अंदर किया। हमने अपनी जो कमांड्स थी, जो इनपुट्स थी, उनको भी कमांड विंडो के अंदर टाइप किया और जो हमारी आउटपुट्स थी वो भी हमें कमांड विंडो के अंदर रिजल्ट को शो किया गया। अब हम जिस पे वर्क करेंगे वो हम एडिटर के अंदर वर्क करेंगे। एडिटर के अंदर हम क्यों वर्क करेंगे? सम टाइम अगर हमने कोई साइंटिफिक प्रोग्रामिंग लिखनी है तो हमें उस प्रोग्रामिंग को सम टाइम बार बार एडिट करना पड़ता है एरर रिमूव करने के लिए। तो जो कमांड विंडो होती है वो एट ए टाइम सिर्फ एक जो हमारे पास एक जो इनपुट लिखी होती है, जो हमने एक कमांड टाइप की होती है, उसको एडिट करती है। लेकिन एडिटर का हमें ये फ़ायदा होगा कि ये हमारे पूरे प्रोग्राम्स को एडिट कर सकता है, हम किसी भी लाइन को एडिट करने जा सकते हैं। तो स्ट्रक्चर वाइज और साइंटिफिक प्रोग्रामिंग्स के लिए जो बेस्ट वे है MATLAB के अंदर वर्क करने का वो ये है कि आप एडिटर के अंदर वर्क करें, आप कमांड विंडो के अंदर वर्क ना करें। कमांड विंडो को सिर्फ इसलिए रखें कि MATLAB वहाँ पे आपको आउटपुट शो कर दे और, और, और आप उस आउटपुट को फर्दर यूज़ कर सकें। लेकिन अगर आप कोई प्रोग्राम लिखना चाहते हैं, कोई वर्क करना चाहते हैं, तो आपको प्रेफर वे जो है वो एडिटर ही होगा। तो a much better approach is to create M file. आप एम फाइल को क्रिएट करें। एम फाइल्स हमारे पास ऐसी ऑर्डिनरी टेक्स्ट फाइल्स होती हैं जिसमें MATLAB कमांड्स होती हैं। इसके अंदर हम इन फाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं और इनको मॉडिफाई कर सकते हैं किसी भी एडिटर को को यूज़ करके कि जिसमें टेक्स्ट लिखा जा सके, जो प्लेन टेक्स्ट को सेव कर सके। लेकिन बेस्ट वे जो है, जो MATLAB का इनबिल्ट इनबिल्ट एडिटर है, जिसे हम एडिटर डिबगर कहते हैं, हम उसको यूज़ करेंगे। ये प्रेफर वे है कि आप उसी को यूज़ करके उसी के अंदर अपने जितना भी आपका वर्क होगा उसको टाइप करें और then फिर उसको रन करें, एग्जीक्यूट करें कमांड्स को, उसके रिजल्ट्स को आप कमांड विंडो के अंदर देख सकें।
अब हम इसी एडिटर को MATLAB के अंदर किस तरह आपने यूज़ करना है, ये कौन सी विंडो होती है, कहाँ से जाके ओपन होती है, अब हम उसका यूज़ जो है वो सीखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप सबसे पहले स्टार्ट पे अपने सिस्टम को ऑन करें, गो टू दी प्रोग्राम्स और यहाँ पे MATLAB आपका होगा, यहाँ प्रोग्राम्स पे क्लिक कर दें, आल प्रोग्राम्स के ऊपर, यहाँ कहीं आपने इसे शॉर्टकट में सेव किया है वहाँ पे क्लिक करें और अपनी MATLAB को ओपन कर लें। और MATLAB का जो डेस्कटॉप होगा वो इस तरह आपको विजिबल होगा कि यहाँ पे आपको कमांड विंडो है, यहाँ पे वर्क स्पेस है और फिर कमांड हिस्ट्री की विंडो है। देन लेफ़्ट मोस्ट पे आपके पास करंट फोल्डर है जिसके अंदर आप जो एडिटर के अंदर वर्क करेंगे और उन फाइल्स को आप सेव करें। अब एक चीज़ यहाँ पे देखिए, अगर आपको यहाँ पे एडिटर ओपन हुआ नज़र नहीं आ रहा जिस पे हमने वर्क करना है, उसको आप कहाँ से ओपन करेंगे? फ़ाइल में जाएंगे आप, फ़ाइल में जाने के बाद आप न्यू आइकन पे क्लिक करेंगे, देन आप फिर आप स्क्रिप्ट फ़ाइल के आइकन पे क्लिक कर देंगे तो ये आपके पास एडिटर ओपन हो जाएगा। जब एडिटर ओपन हो जाएगा तो एडिटर की जो आपके पास सेटिंग है वो इस तरह की आ जाएगी। सपोज अगर एडिटर अलग से ओपन होता है तो आप फॉर एग्जांपल इस एरो को क्लिक कर देंगे। अब आपके पास ये कमांड विंडो है, ये वर्क स्पेस है, एडिटर आपका यहाँ पे मिनिमाइज हो गया। इसको आप री यूज़ कर, कर सकते हैं अपने वर्क के लिए। फॉर एग्जांपल तो जब आप फाइल पे जाएंगे, आप ओपन पे क्लिक करेंगे। फॉर एग्जांपल आप फाइल पे गए, आपने इसमें आइकन न्यू पे क्लिक किया, देन आप फिर स्क्रिप्ट फाइल को चूज़ करें यहाँ से, तो ये आपका एडिटर ओपन हो गया, आपका कमांड विंडो होगी। अब एडिटर को अगर आपने एडजस्ट करना है इन विंडोज़ के अंदर, तो आप देखिएगा कि मिनिमाइज़ की जो ऑप्शंस हैं उसके नीचे आपको एक एरो नज़र आएगा जिसे डॉक एडिटर कहते हैं। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका एडिटर की जो सेटिंग है वो कमांड विंडो के लिए अकॉर्डिंगली वो कर देगा। अब आप यहाँ पे रिजल्ट टाइप कर सकते हैं, यहाँ पे आपको उसकी आउटपुट नज़र आ जाएगी। तो ये वो आपका एडिटर है जिस पे आप, आप चीज़ों को टाइप करेंगे, आप कमांड विंडो में टाइप नहीं करेंगे। सपोज़ अगर आप कोई वेक्टर जनरेट करना चाहते हैं फॉर एग्जांपल, तो आप क्या यहाँ पे type x is equal to one and three, तो अभी आपने इंटर की को मैंने प्रेस किया तो ये नेक्स्ट लाइन पे हमारी कमांड आ गई। तो अभी इसने इनको एग्जीक्यूट नहीं किया और कमांड विंडो जो है उसको वहाँ पे रिजल्ट को कमांड विंडो के अंदर शो भी नहीं किया। अब इसको एग्जीक्यूट करने के लिए आप क्या करेंगे, इस कमांड को एडिटर के अंदर आप इसे रन करेंगे। इस आप इस जितनी भी यहाँ कमांड लिखी होंगी आप यहाँ पे सेव एंड रन पे क्लिक करेंगे तो MATLAB पहले इन्हें सेव करेगा, एडिटर फाइल को सेव करेगा, देन फिर इसे रन करेगा। तो अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके पास एक फोल्डर ओपन हो जाएगा। वो आपसे पूछेगा कि ये जो आपके पास विंडो ओपन हुई है, आपको पूछेगा कि आपने इसे कहाँ पे सेव करना है।
MATLAB करंट फोल्डर में ही सेव करना है या कहीं और सेव करना है। ये MATLAB का एक अपना भी फोल्डर होता है जिसके अंदर आपकी सारी फाइल्स को ये सेव करता है। सो अगर आपने इसे यहाँ पे ही सेव करना तो ये आपके पास MATLAB फाइल्स यानी सेव एज टाइप, आप एज ए MATLAB फाइल्स इन्हें सेव करेंगे। फाइल नेम आप कोई भी रख लें, फॉर एग्जांपल इसे हम टेस्ट केस रख लेते हैं, तो इसने इसको सेव कर दिया। जब इसको सेव किया तो इसके जो रिजल्ट्स थे हमारे पास वो कमांड विंडो के अंदर शो हो गए यहाँ पे। तो ये हमारे पास एडिटर के अंदर वर्क है जो आप करेंगे उसके रिजल्ट कमांड विंडो में शो हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे किसी और वेक्टर्स के इनपुट को देखना चाहते हैं तो आप उस वेक्टर का नेम टाइप करें एडिटर के अंदर और देन फिर वन अप टू इंक्रीमेंट फाइव, फिर आप इसे यहाँ से रन कर दें। जब रन कर देंगे तो आपके पास ये एक्स वेक्टर को भी जनरेट कर देगा और वी वेक्टर को भी कमांड विंडो के अंदर जनरेट कर देगा। अब एक तो MATLAB एडिटर में जो आपने वर्क किया होगा उसको रन करने की मेथडोलॉजी यहाँ से है कि आप इस जो रन टेस्ट पे क्लिक कर दें तो ये उसे रन कर देगा। तो अगर आप इस फाइल को रन करना चाहते हैं तो जिस नाम से आपने इसे सेव किया हुआ है आप उसे कमांड विंडो में टाइप कर दें। फॉर एग्जांपल टेस्ट के नाम से सेव किया है और इंटर करेंगे तो ये फिर भी इसकी इस जो आपने एडिटर में वर्क किया होगा उसकी कमांड को एग्जीक्यूट करके उनकी आउटपुट जो है वो इस कमांड विंडो के अंदर शो कर देगा। अब जब आप इसको सेव करें तो यूजुअली जो एरर आता है सम टाइम ये आता है कि सपोज मैं एडिटर को क्लोज़ करता हूँ और कमांड विंडो को क्लियर करता हूँ, न्यू फाइल ओपन करते हैं, file new and script file, ये हमारे पास ओपन हो गई है। एडिटर सपोज यहाँ पे हम कोई चीज़ कैलकुलेट कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल कोई फॉर एग्जांपल है vector v is equal to x and up to ten पर टेन, इसे मैं सेव करता हूँ। तो अगर आप इसे सपोज सेव कर लेते हैं टेस्ट और डॉट टू से, तो इसने आपको एरर देगा। रीज़न इज़ दैट कि जो जब आपने इसे सेव किया है तो जब आपने सेव करना है तो आपने स्पेस नहीं देनी इसमें। टेस्ट, उसके बाद फिर आपने स्पेस दी, स्पेस देने के बाद फिर हमने टू लिखा तो टेस्ट टू के नाम से हम, हमने इसको सेव किया। एक्चुअली ये टेस्ट टू के नाम से सेव नहीं हुआ बल्कि टेस्ट with space and with two इस नेम से सेव हो गया। तो अगर आप इस तरह सेव करेंगे तो MATLAB जो है वो आपकी फ़ाइल को एग्जीक्यूट नहीं करेगा, उसे रन नहीं करेगा, आपको कोई ना कोई एरर शो कर देगा। तो जब भी आपने MATLAB के अंदर जो एडिटर के अंदर वर्क करना होगा, जब आपने उस फाइल को सेव करना होगा तो आप इसमें कोई स्पेस नहीं देंगे। और ये जो डॉट एम एक्सटेंशन है जिसके साथ MATLAB ने आपकी फ़ाइल को सेव किया, जैसे कि फर्स्ट फाइल था टेस्ट डॉट एम, तो ये MATLAB बाय डिफ़ॉल्ट इसे डॉट एम एक्सटेंशन में सेव कर देगा। लेकिन अगर आप डॉट एम एक्सटेंशन जो है वो यहाँ फाइल सेव करते वक्त रिप्लेस कर देंगे तो फिर भी ये एग्जीक्यूट नहीं करेगा, MATLAB आपकी फ़ाइल्स को, एडिटर की फ़ाइल को जो है वो एग्जीक्यूट नहीं करेगा। तो जब आपने इसको सेव करना है तो आपने उस प्रॉपर नेम से सेव करना है जो जिससे MATLAB को इंस्ट्रक्शन दी गई हैं कि अगर फ़ाइल इस तरह सेव होगी तो फिर आपने कमांड्स को एग्जीक्यूट करना है। तो एक आपने स्पेस नहीं देनी और दूसरा आपने इसे डॉट एम एक्सटेंशन से जो है वो अपनी फ़ाइल को सेव करना होगा। तो ये भी हम स्क्रिप्ट एम फाइल को डिस्कस कर रहे थे, उसमें हमने फ़ाइल सेविंग प्रोसीजर को डिस्कस किया। यानी फ़ाइल सेविंग प्रोसीजर में आप क्या करेंगे, no save the file with the name script file one dot M, यानी ये फ़ाइल आप किस इस नेम को आप रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन जो डॉट एम एक्सटेंशन है साथ ये आप ज़रूर वहाँ पे MATLAB में टाइप करेंगे। अगर आप टाइप नहीं करें तो MATLAB बाय डिफ़ॉल्ट इसे डॉट एम एक्सटेंशन से ही सेव करेगा। एग्जीक्यूशन, जब आप MATLAB फाइल को एग्जीक्यूट करेंगे, यानी आपने एडिटर में कोई वर्क कर किया होगा उसे रन करेंगे, तो उसके लिए हमने देखा कि या तो आप उसे रन के बटन पे क्लिक कर दें या कमांड विंडो के अंदर जाएं और जिस नेम से आपने फ़ाइल को सेव किया हुआ है आप उस पर क्लिक कर दें, यानी वो टाइप कर दें। फॉर एग्जांपल अगर आपने अपनी फ़ाइल को हमने पहले को टेस्ट के नेम से सेव किया होता तो आप कमांड विंडो के अंदर जाके उसे टेस्ट लिख देंगे तो वो आपकी जो फ़ाइल है उसे एग्जीक्यूट कर देगा। Command file, uh, new and script file, uh, then this is editor. Editor के अंदर जब आप वर्क करेंगे इस पर कोई ऐसी एग्जाम्पल जो आपने प्रीवियसली हमने कमांड विंडो के अंदर जिसको हमने टाइप किया तो हम वही यहाँ पे देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल एक वेक्टर we हम लिख लेते हैं and two five and seven and, and vector b is equal to eight nine and ten, and then our vector c is equal to and v uh, plus b.
इंटर। अब अगर हम इसको रन करें, सपोज़ यहाँ से इसे रन करें तो पहले ये सेव करेगा, तो हम इसे टेस्ट वन के नाम से सेव करते हैं। अब यहाँ पे आपको डॉट एम लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि MATLAB ऑटोमेटिकली इसे डॉट एम एक्सटेंशन में ही सेव करेगा, लेकिन जो आपका सेव एज टाइप होगा वो आप MATLAB रखेंगे यहाँ पे, यानी save as type MATLAB files के नेम से ही सेव करेंगे। तो इसे आप सेव कर दें। जब सेव कर देंगे हम तो कमांड विंडो के अंदर जो इसके रिजल्ट्स हैं वो हमें शो हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल ये वेक्टर we था, बी था और ये vector C ten, fourteen and seventeen था। एडिटर को हमने यहाँ से देख, अब सपोज अगर इसे this setting and then this one, suppose आप यहाँ इस एडिटर के run save and run button से इस रन नहीं करना चाहते अपने फाइल को, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आप जिस नाम से सेव किया गया उसको कमांड विंडो में टाइप करें। For example T E S T test and then type one and press enter की, तो ये आप जिस नाम से इसको सेव किया हुआ है कमांड विंडो के अंदर वो नाम आप टाइप करेंगे तो फिर आप इंटर की प्रेस करेंगे तो फिर भी आपकी जो एडिटर फाइल है वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी, उसके अंदर कमांड ये रन हो जाएगी। तो ये हमारी कुछ डिस्कशंस हैं इस बारे में। अब फर्दर हम देखते हैं कि हम इसको जो एडिटर फाइल है इसको मॉडिफाई किस तरह कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी आप जो वर्क कर रहे थे MATLAB, आपने देखा जो कमांड विंडो है उसके अंदर सिर्फ आपको आउटपुट शो हो रही हैं, जो इनपुट हैं वो शो नहीं हो रही। लेकिन अगर आप अपनी इनपुट को भी कमांड विंडो के अंदर ऑब्जर्व करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इको ऑन और इको ऑफ की कमांड अगर यूज़ कर देंगे तो फिर आपकी जो इनपुट होगी वो भी यहाँ पे शो हो जाएंगी कमांड विंडो के अंदर। अब वो किस तरह यूज़ करनी है, फॉर एग्जांपल आप क्या टाइप करेंगे, आप इको ऑन और इको ऑफ उसके अंदर अपनी जितनी भी आपकी वैल्यूज़ हैं उनको लिख लेंगे। फॉर एग्जांपल हम एक वेक्टर जनरेट करते हैं, उसके ऊपर हम कुछ आउटपुट वैल्यूज़ फाइंड आउट करते हैं। न्यू फाइल ओपन करते हैं, file new and then script file. Then editor में जब आप वर्क करें तो सबसे पहले आप क्लियर ऑल और क्लोज ऑल कमांड्स को टाइप किया करें ताकि जो प्रीवियस जितने भी वेरिएबल्स डिफाइंड हुए हैं ऑलरेडी जब आप वर्क कर रहे थे किसी और एडिटर फाइल के अंदर इससे पहले, क्योंकि हम टेस्ट वन में वर्क कर रहे थे, तो वो क्लियर हो जाएं। तो यहाँ पे हम जो वेरिएबल डिफाइन करें वो हमारे बिल्कुल न्यू वेरिएबल डिफाइंड हो।
वेक्टर जनरेट कर लेते हैं हम, x is equal to for example 0.5 and 0.1 and 0.01 and 0.001। ये एक वेक्टर हमने जनरेट कर लिया। एक आउटपुट लेते हैं हम, y is equal to sin x, यहाँ पे हम इसको कैलकुलेट करते हैं। आ, लेकिन हम चाहते हैं कि अगर हम इसे रन करें तो पहले इसे सेव करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल टेस्ट थ्री के नेम से सेव कर लेते हैं हम इसे। तो एडिटर के अंदर ये वैल्यूज़ जो हैं, आउटपुट जो है वो हमें शो हो गई हैं, यानी एडिटर में जो हमने इनपुट टाइप की वो कमांड विंडो में हमें उसके रिजल्ट्स जो हैं वो शो हो गए। लेकिन एक यहाँ पे चीज़ है हमारे पास कि सपोज़ अगर हम चाहते हैं कमांड विंडो के अंदर ये जो हमने एडिटर में वर्क किया है और जो कमांड विंडो के अंदर ये जो हमारी कमांड्स हैं ये वाली, ये भी शो हों, तो उसके लिए हमें इसको एडिट करना पड़ेगा। देखिएगा अगर हम कमांड विंडो में वर्क कर रहे होते, अगर हम इनपुट यहाँ पे लिखते तो अब एडिट करना हमारे लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होना था, लेकिन यहाँ पे हम सिंपली एरो को यूज़ करके तो यहाँ पे हम एडिट कर सकते हैं। For example echo on and then next a echo off. तो अब अगर हम इसे रन करते हैं तो हमारे पास जो है वो वेक्टर भी, इनपुट वेक्टर भी डिस्प्ले हुआ और आउटपुट वेक्टर भी डिस्प्ले हुआ with echo on and echo off command के साथ। तो जब आप एडिटर के अंदर इन इको ऑन और इको ऑफ कमांड को यूज़ करेंगे तो फिर आपकी जितनी भी आपने यहाँ पे कमांड्स टाइप की होंगी वो भी कमांड विंडो के अंदर आपको शो होंगे। इस बार फिर देख लेते हैं इसको। इसको हमने टेस्ट थ्री के नाम से सेव किया है, टेस्ट थ्री, प्रेस इंटर की, तो ये आपके इनपुट वेक्टर था, ये आपका आउटपुट वेक्टर था और साथ जो आउटपुट जनरेट हुई है वो भी MATLAB ने शो कर दी। तो echo on echo off command को यूज़ करके एडिटर के अंदर आप अपनी जितनी भी इनपुट हो सकती है उनको भी यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब समटाइम ये है कि आपको जब आप एडिटर में वर्क कर रहे होते हैं तो आपको कुछ कमेंट्स ऐड करना पड़ते हैं। उन कमेंट्स को ऐड करने के लिए फॉर एग्जांपल अगर मैं इस कमांड का बताना चाहता हूँ तो मैं परसेंटेज साइन इसके आगे यूज़ कर सकता हूँ एडिटर के अंदर। तो लिख सकते हैं this command clear the previously defined variables। तो ये इस कमांड का ये वर्क है।
और this command close all the uh, previous defined graphs, यानी अगर कोई ऑलरेडी ग्राफ्स वर्क कर रहा है इसके बैकग्राउंड में तो ये उसे क्लोज कर देगी, वो शो नहीं होगा। सिमिलरली आप इसे कह सकते हैं ये हमारा इनपुट वेक्टर है एंड और यूजिंग परसेंटेज साइन आप कह सकते हैं ये हमारा आउटपुट वेक्टर है। तो इनपुट और आउटपुट वेक्टर जो है वो भी आपने डिफाइन करें। तो कमेंट्स को ऐड करने से आप जो एडिटर के अंदर है, फॉर एग्जांपल एडिटर के अंदर जब आप कमेंट्स को ऐड करेंगे तो वो क्लियर हो जाता है कि ये कमांड किसके लिए यूज़ हो रही है, आपका इनपुट वेक्टर कौन सा है, आउटपुट वेक्टर कौन सा है, कौन सी कमांड सोल्यूशन के लिए यूज़ हो रही है, कौन सी कमांड किस वेरिए, ये वेरिएबल किस क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वो आप परसेंटेज साइन यूज़ करके कमेंट्स में उनको लिख सकते हैं। तो MATLAB में जब आप इसे इसको रन करेंगे तो ये आपके पास साथ जो इसके कमेंट्स हैं वो भी शो हो जाएंगे कमांड विंडो के अंदर कि ये इनपुट वेक्टर था, ठीक है, ये आपका आउटपुट वेक्टर था, तो साथ उसने कमेंट भी शो कर दिए यूजिंग इको ऑन और इको ऑफ कमांड। नेक्स्ट जो लूप है, फॉर एग्जांपल अगर आप वैल्यूज़ लूप को हम यूज़ करते हैं प्रोग्रामिंग में, फॉर एग्जांपल अगर हमने वैल्यूज़ को रिपीट करवाना हो एक एंड से दूसरे एंड तक, तो उसके लिए हम लूप को यूज़ करते हैं कि पहले अगर हमने कोई फंक्शन डिफाइन किया, पहले वो उसे ज़ीरो पे कैलकुलेट करे, फिर वो उसे वन पे करे, फिर टू पे करे। तो यहाँ पे हम लूप्स को डिस्कस करेंगे, वहाँ पे मैं डिटेल में जाऊँगा कि एक्चुअली हम फॉर लूप जो है उससे किस तरह डिफ़ाइन करते हैं, उसका पर्पस क्या होता है और उससे हम अपनी कैलकुलेशन को कितनी आसानी से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, आउटपुट्स को कितनी आसानी से हम देख सकते हैं कि हमें अलग-अलग से इनपुट को डिफ़ाइन नहीं करना पड़ता, बल्कि हमने अगर वन से हंड्रेड तक किसी फंक्शंस की वैल्यू कैलकुलेट करनी हो तो अगर हम वहाँ पे लूप चला देंगे तो हमें वो वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करके दे देगा। तो ये हमारी कुछ डिस्कशन होगी एडिटर के बारे में, जिसमें हमने MATLAB बिल्ट इन एडिटर को यूज़ किया, उसके अंदर हमने कमांड को लिखा और फिर हमने कमांड को एग्जीक्यूट किया उस फाइल को, तो रिजल्ट्स को हमने कमांड विंडो के अंदर ऑब्जर्व किया। अप टू नो हम अब जितना जितना भी वर्क करेंगे, क्योंकि आगे हमने जो वर्क करना है वो हमने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स को टाइप करना है, मुख्तलिफ न्यूमेरिकल एनालिसिस को डिस्कस करना है, जहाँ पे हमने न्यूमेरिकली सॉल्यूशन फाइंड करने हैं कुछ डिफरेंशियल इक्वेशंस के, तो वहाँ पे हमें फिर एडिटर को ही यूज़ करना पड़ेगा। तो अब तक हमने जितनी डिस्कशंस की थी इससे पहले वो हमने कमांड विंडो के अंदर इनपुट आउटपुट दोनों को ऑब्जर्व किया था, लेकिन अप टू नो हम जितना भी वर्क करेंगे वो हम एडिटर के अंदर ही वर्क करेंगे। तो आइंदा से आपने जो भी वर्क करना है वो आपने भी एडिटर के अंदर से वर्क करना है।
ओके, आई होप आप लोगों ने ये लेक्चर एंजॉय किया होगा। अगर आपको इसमें कोई डिफ़िकल्टी होगी तो आप प्लीज़ मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं by writing email to me और विया स्काइप। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।